नमस्कार, आइए आज हम सुनने जा रहे हैं sri Sarada Math व रामकृष्ण शारदा मिशन की फिफ्थ प्रेसिडेंट Pravrajika Anandaprana Mataji का संक्षिप्त जीवन परिचय। इससे पहले यह बताना भी अति आवश्यक है कि sri Sarada Math व रामकृष्ण शारदा मिशन, जिसका हेडक्वार्टर दक्षिणेश्वर कोलकाता में है और भारत व विदेशों में अनेक शाखाएं कार्यरत हैं। आत्मनो मोक्षार्थम जगत हिताय च के सिद्धांत पर चलकर यह विश्व की एकमात्र ऐसी संस्था है जो पूर्णतः महिलाओं द्वारा संचालित है। महिलाओं व बच्चों के बीच आध्यात्मिक, सामाजिक व अनेक अन्य तरह के कार्यक्रम इस संस्था द्वारा संचालित किए जाते हैं। इस संस्था के आदर्श व क्रिया प्रणाली स्वामी विवेकानंद जी ने ही निर्धारित करी। वह अपने जीवन काल में इस संस्था का निर्माण न कर सके, लेकिन कालांतर में इस संस्था का निर्माण हुआ। ऐसा भी समझाने के लिए बताया जा सकता है कि पुरुषों के लिए रामकृष्ण मठ व रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद जी ने अपने जीवन काल में करी थी। उन्हीं आदर्शों पर sri Sarada Math व रामकृष्ण शारदा मिशन महिलाओं के लिए महिलाओं द्वारा संचालित एक संस्था है। आइए सुनते हैं इसकी फिफ्थ प्रेसिडेंट Pravrajika Anandaprana Mataji का जीवन परिचय। माता जी का जन्म 15 मई 1927, 15 मई 1927 को धनबाद में हुआ। नाम रखा गया चमेली। उनके पिता राय बहादुर अतुल चंद्र सोम बिहार में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के रूप में कार्यरत थे। उनकी माता श्रीमती इंदु बाला देवी सुशील, सुंदर व धर्मपरायण महिला थीं। रामकृष्ण परमहंस जी के प्रसिद्ध एक गृहस्थ भक्त रामचंद्र दत्ता की वाइफ माता जी की नानी की चाची थीं। माता जी की नानी, जिनका नाम निरुपमा था, उनका यह सौभाग्य हुआ कि उन्हें श्री रामकृष्ण देव से बचपन में मिलने का सौभाग्य मिला। श्री रामकृष्ण देव ने उनसे पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? उन्होंने उत्तर में कहा, निरुपमा। बाद में परिवार भागलपुर में स्थानांतरित हो गए। चमेली की पढ़ाई भागलपुर में ही प्रथम कक्षा से बीए तक हुई।
1952 में अपनी ग्रेजुएशन की पढ़ाई पूरी करने के बाद चमेली कोलकाता के देशप्रिय पार्क के पास रहकर आगे की अपनी पढ़ाई पूरी करने लगी और कैलकाटा यूनिवर्सिटी से उन्होंने फिलॉसफी में एमए की पढ़ाई करी। जब वह एमए की पढ़ाई कर ही रही थीं, उस समय उनकी मंत्र दीक्षा बेलूर मठ के प्रेसिडेंट महाराज स्वामी शंकरानंद जी से हुई। उनके परिवार ने उनके विवाह के अनेक प्रयास करे, लेकिन उस समय में भी चमेली ने इसका विरोध करते हुए 30 वर्ष की आयु तक अपनी समस्त पढ़ाई पूरी करी और मैथमेटिक्स और जियोग्राफी के साथ बीटी पास करके 1957 में sri Sarada Math में सम्मिलित होने का निर्णय किया। sri Sarada Math ज्वाइन करने के बाद चमेली को निवेदिता स्कूल में पढ़ाने के लिए भेजा गया। वह बड़ी सहजता से अंग्रेजी, बंगाली, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और अन्य अनेक सब्जेक्ट पढ़ाया करती थीं। उनकी ब्रह्मचर्य दीक्षा व संन्यास दीक्षा प्रव्राजिका भारती प्राणा माता जी, जो sri Sarada Math की प्रथम अध्यक्षा थीं, उनके द्वारा क्रमशः 1962 और 1967 में हुई और चमेली का नया नाम हुआ Pravrajika anandprana. 1970 में 1970 में जब वह निवेदिता स्कूल से sri Sarada Math दक्षिणेश्वर आई, तब उनको निकट में ही रामकृष्ण शारदा मिशन द्वारा चलाए जा रहे एक प्राइमरी स्कूल, जो कि झुग्गी झोंपड़ी के बच्चों के लिए था, उसकी जिम्मेदारी दी गई। माताजी ने इस स्कूल में बहुत लंबे समय तक पढ़ाया। Pravrajika anandprana जी, जो वहाँ पर साधु माँ के रूप में पुकारी जाती थीं, उन्होंने सभी को अपने आश्रय में लिया। सिस्टर निवेदिता के सेंटिनरी ईयर में प्रकाशित complete works of sister Nivedita, जो कि प्रव्राजिका आत्मप्राणा माताजी द्वारा प्रकाशित किया गया, उसमें Pravrajika anandprana Mataji ने भी अपना महत्वपूर्ण सहयोग दिया। 2017 में वह sri Sarada Math की ट्रस्टी मेंबर बनी और रामकृष्ण शारदा मिशन की कमेटी मेंबर, और साथ ही उन्होंने मंत्र दीक्षा देना भी प्रारंभ किया। 2018 में वह sri Sarada Math व रामकृष्ण शारदा मिशन की वाइस प्रेसिडेंट चुनी गईं और 14 जनवरी 2023 14 जनवरी 2023 को वह sri Sarada Math व रामकृष्ण शारदा मिशन की अध्यक्षा हुई। 30 अप्रैल 2024 sri Sarada Math के मुख्यालय दक्षिणेश्वर में सन्यासिनी और ब्रह्मचारिणियों के हरिओम रामकृष्णा के उद्घोष के बीच माताजी ने महासमाधि ली। भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने शोक संदेश में लिखा, Pravrajika Anandaprana Mataji, the most revered president of Sri Sarada Math and Ramakrishna Sarada Mission, will be remembered for her monumental service to society and inculcating values of spirituality among people. Her efforts in healthcare, education and empowering Nari Shakti will also be remembered. My thoughts are with the countless devotees in this sad hour. Om Shanti.